हाई प्रेंट्स आज मैं सुनाऊंगी आपको एक गरीब लकड़ारा और पैसो का पेड़ एक गरीब लकड़ारा लकड़ियां काटकर अपनी घर जा रहा था रास्ती में उसे एक सादू बाबा मिले सर्दियों के दिन थे सादू बाबा ठंड से ठिठोर रहे थे लकड़ारे ने कुछ लकड़ियां सादू बाबा के पास जला दी उन्हें बहुत आराम मिला खुश होकर उन्होंने लकड़ारे को एक अंगूठी दी उन्होंने लकड़ारे को बताया कि यदि वै इस अंगूठी को पहन कर मंत्र पढ़ेगा तो उसके सामने पैसों का एक पेड उगाएगा फिर वै जितने चाहे उतने पैसे तोड़ सकता है उन्होंने लकड़ारे को एक मंत्र भी बताया पेड उगाने के लिए ये मंत्र पढ़ना जरूरी था लकड़ारे ने साधु बाबा को धन्यवाद दिया और अपने घर आ गया उसने अपनी पत्नी को गूठी दिखाई वै भी बहुत खुस हो गई अब उन्हें जब भी पैसों की जरूरत होती थी बे दोनों पैसों का पेड उगा लेते थे एक दिन उनके पडोसी ने उन्हें ऐसा करते हुए देख लिया उसे लालच आ गिया एक रात उसने वह अंगूठी चुरा ली उसने अंगूठी को पहन लिया और पैसों का पेड उगने का इंतिजार करने लगा लेकिन कुछ नहीं हुआ उसे पता ही नहीं था कि पेड उगाने के लिए मंत्री भी पढ़ना पड़ता है उधर लकड हारा परिसान था उसने पूरे घर में अंगूठी ढूड़ी लेकिन उसे कहीं भी अंगूठी नहीं मिली वह परिसान होकर सादू बाबा के पास गया सादू बाबा ने अपनी सक्ति से चोर का पता लगा लिया अंगूठी उस लालची पडोसी के पास ही थी सादु वावा ने उससे अंगूठी ले ली और उसको पुलिस को पकड़ा दिया पुलिस ने उसको कड़ी सजावी दी बच्चो हमें किसी की भी कोई भी चीज चुरानी नहीं चाहिए चोरी करना बहुत बुरी बात होती है और उसका अंति भी बुरा होता है जिसकी हमें सजा भी मिलती है इसलिए हमें कभी भी किसी की भी कोई चीज चुरानी नहीं चाहिए धन्यवाद